और मेरे अधिकार मेरे घर तक पहुंचाने का अगर किसी ने काम किया है तो वो इस परदेश के मुख्यमंत्री मनूरला जी ने किया है हमने तो घर तक उनके अधिकार पहुंचाए लेकिन देखिए हमें चुनोती दी जा रही है हमें तो क्या प्रदेश की जंतों को बोला जा रहा है हम आए तो आपके सारे अधिकार वापिस खीच लेंगे प्रदेश की जंता को कहा जा रहा है धमकाया जा रहा है प्रदेश की युवा को वो युवा जो अपने हाथ में मोबाइल ले करके चलता है वो युवा जो हर अध वेवस्ता चाहिए ओनलाइन लेकिन दूसरी तरफ हमसे पहले की जो सरकार में रहे हैं जो पूर मुखे मंत्री भुबेंदर सिंग उड्डा जी है वो सर्ब जीरिक मंच पे कह रहे हैं आप पोर्टल ही बंद कर दूंगा मैं ओनलाइन वेवस्ता ही कतम कर दूंगा अरे भई हुड्डा साब आप सोचिए आप क्या कहना चाह रहे हैं आप हरियाना परदेश का जो भविश्य है जो युवा है उसको ये कहना चाहते हैं कि मैं 1970 में ले जाऊंगा हरियाना को आपको बिजली के दफतर में जाकर को बिजली का बिल देने के लिए को दे लिए के लिए कुछ रिष्वत दे दीजे आप पानी का बिल जमा कराने के लिए जो हमने एल्डं विवस्ता कायम कियी है क्या व tra bolline विवस्ता बंद करके बोलेंगे कि मेरे बीच में जो एजेंट खड़े होंगे उनको पहले डिक्षवत देंगे उसके बाद पानी का बिल जमा होगा अरे बैई आप तो हम एम जैसे अस्पताल के अंदर जब पर्ची बनानी परती थी कि वहां पर भी कहते हैं कि कोई दूर दरास से आना वाला व्यक्ति है तो उसको पूर्टल पर जागर के अपना रेजिस्ट्रेशन करवाए उसको डेट मिलती है वहां पर भी ऐसी वेवस्ता पायम कर दिये पर्देश के अंदर हमने कहा कि एक वार परिवार पेचान पत्र बना ली पास्वार्ड होगा किस योजना के आप पात्र है केबल आपको वो अपने डॉक्यमेंट सब्मिट करने और वो योजना आपके घर तक आपके दर्वाजे तक पहुंच के आएगी हुद्दा साब करें मैं बंद कर दूंगा बताइए मैं क्यों बंद कर दूंगा भई आप कोन होते हैं इस परदेश को पीछे धकेटने वाले आप कोन होते हैं इस परदेश के अंदर वैसी बधाली लेकर के आने वाले जैसी बधाली इस परदेश की जनता ने देखी थी पहली बार मनोरलाल जी ने अगर वैवस्ताओं को ऑनलाइन किया है और बारा सो करोड रु कियसा हरियान सोच के बैठेहें हैं आप कि आपके दिमागें कोई पिक्टर तो होगी हरियाना की इसे आद दिल वा देशने हैं कि यहां से पहले अगर रुड़ा साब कहते हैं तो हम तो कहते हैं चार मेने की चुनोती ले लिजी हुड़ा साब अपने घड़ से शुरू करें सारी ओनलाइन विवस्ताहें बंद कर दें के हैं की माने और से पूबायL यूस नहीं करूंगा कि दूसरा फॉन लच करूंगा किहन की मैं बिजिवी का बिल मुझ फूट जमा करवाने जाऊँगा कажиं धि dziस्वां hen Kentucky तो फिजिकली चैलेंज है अगर वो अपने सुविधाओं को अपने मोबाइल पर पारा आए तो उड़ा साफ आप क्यों मिल्च में अपने एजेंट घुसाना चाहते हैं कमिशन खोरी के लिए परिजन तो ठीकरी है माल साथ लिए आपके लिए अनल्ड के मंज पर आज नहीं शुरू सही सभी परिष नेता ताव देविलाज जी को अपने शुदाज़ी देने के लिए आते दे और कई तो आपने देखा भी कि आज ही रैली हुई इसली बार भी आपने देखा जीन में हो और मत पांच दिन के बाद देखेंगे वही नेता जो है वह दूसरे गड़ बंदन में होते हैं उनके साथ में होते हैं तो वो बिल्कुल अलग सब्जेक्ट है वो लोग एक स्विच्छा से जाते हैं वागर तो आप देविलाज जी को श्यदाजली देने के रूप में ना जनक रूप से विपक्ष में बैठें बैठे रहिए ऐसे हलात ना हो जाएं कि आप विपक्ष के लाइक भीना रहे जाएं क्योंकि यूवा जागरूख है यूवा समझता है और यूवा जवाब देना भी जानता है अब तो परदेश का यूवा पूछेगा उड़स आप य लेने वाली होगी परदेश की महिला ने लेने वाली होंगे परदेश के यूवा और जब यह सब लोग अपना निड़ने लेंगे तो आप देखिएगा अर्याणा के अंदर पहली बार तीसरी दफा भी अगर कोई सरकार बनेगी तो मनोरलाल जी की सरकार बनेगी अर्याणा में भारतिय जनता पाटी रिपीट हो रही है मनोरलाल जी की सरकार मजबूती से और मेज्योरिटी के साथ आ रही है यह हम नहीं कह रहे है वो विपक्षी दल भी जानते है अगर वो यह जानते ना होते तो इतनी बड़ी बात ना कहते इतनी बड़ी बोखलाट न अब हर्याणा को क्या बनाना चाहए रिइडिया डी लायन्स यह I-N-D-I Alliance है इन्डिया की फुल फुरम बेoshima है. I-N-D-I Alliance की फुल फुल फुरम ही बे itt अलग है. और इस फुल फुल फॉरम के अंदर पहले को खुदी हमको णिचा रेते हैं। कई आम आदमी पार्टी कहती हैं को ए अफ चाहिते हैं कभी कंग्रस के साथ हैं फोनugen जगाररीफ्ट हो जाता है इडर कम्म।निस्ट कहते हैं जी हम इसी अलाइंस के अंदर हैं वंगाल में, चाहि Olay चाहिते हैं कि हम इनके खिलाव प्रपाइब है। हर तीसरे चोथे महीने या हर साल के बाद एक ना एक चुनाव इसलिए आपने देखाए कमेटी भी हमारे पूर राष्ट्रपती मानिय रामनाद्खोगिन जी के अध्याष्ता में बनाई गई जिसमें इसमें विचार किया जा रहा है कि वन नेशन वन इलेक्शन होना चाहिए उसमें अभी पीछे दो दिन पहरे हमारे मानिय ग्रैम मंत्री आमित्शाद जी ने भी उस मीटिंग को अट्रेंड किया था तो देश के प्रधान मंत्री के तो सोच है कि वन नेशन वन इलेक्शन होना चाहिए इससे संसादरों में संसादरों को बचाया जा सकता है पैसे को बचाया जा सकता है समय को बचाया जा सकता है हर तरीके से देश के फाइदे में तो ये चुनावी प्रक्रिया में ना रहे हम काम को अंजाम दें काम के एक्जीकुशन में अपना वक्त लगाएं तो इस सोच के साथ चलना हमारी सोच है देश के प्रधान मंत्री की स चाहती भी है कि भई हम त्यारी करें तो सब के पास अधीक आरा है वो चाहे जीजेपी हो चाहे वाइलेल्डी हो वो अपनी तरक से त्यारी कर रहे हैं जीजेपी ने खुद लाजस्तान में बूब किया तो यह उनके प्रेरोगेटिव्स हैं उस विशेशाधिकार के चलते हो करने जीजेए जीजेए स्पित अई प्रेकी मुद आराइंगे प्लेवेटि तर्डाहे जड़स्तान आरा